तो अब आज देखते हैं हम लोग end correction in organ pipe. सबको याद होगा कि इसके पहले हम लोग डिस्कस किए थे organ pipe और organ pipe दो तरह का होता है, एक ओपन organ pipe और एक क्लोज्ड organ pipe. और क्लोज्ड organ pipe में जहाँ पर कोई इंड क्लोज्ड है तो क्लोज्ड इंड पे क्या बनता है? डिस्प्लेसमेंट नोड और प्रेशर का एंटी नोड। और ओपन इंड पे बनता है डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड और प्रेशर का नोड। क्यों ऐसा होता है सबको समझ में आ ही गया था कि कोई organ pipe है, जैसे मान लेते हैं कि organ pipe कोई organ pipe मान लेते हैं कि ऐसा है जो एक इंड पे क्लोज्ड है और एक इंड पे ओपन है, तो इसको हम लोग बोलेंगे closed organ pipe, closed organ pipe. और क्लोज्ड organ pipe में क्लोज्ड इंड पे बनता है डिस्प्लेसमेंट का नोड, क्योंकि यहाँ पर एयर पार्टिकल का वाइब्रेशन ओसिलेशन नहीं हो सकता है। जैसे स्ट्रिंग का, स्ट्रिंग का कोई फिक्स्ड इंड है, स्ट्रिंग का फिक्स्ड इंड और फिक्स्ड इंड और ये क्या है, क्लोज्ड, क्लोज्ड पोर्शन, ठीक है, क्लोज्ड इंड। तो क्लोज्ड इंड पे जो एयर पार्टिकल होगा उसका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है, जैसे यहाँ पे इसका डिस्प्लेसमेंट जीरो है। तो closed end is equivalent to string fixed at one end. तो देखो ये क्लोज्ड इंड और ये फिक्स्ड इंड, यहाँ पर ओपन इंड और यहाँ पर फ्री इंड। तो ओपन मतलब फ्री, ओपन मतलब फ्री, ओपन इंड का मतलब फ्री इंड और क्लोज्ड इंड का मतलब, क्लोज्ड इंड का मतलब फिक्स्ड इंड। तो यहाँ पर बनता है डिस्प्लेसमेंट नोड, तो यहाँ भी बनेगा डिस्प्लेसमेंट नोड, लेकिन प्रेशर उसका अपोजिट होता है, दोनों का फेज अपोजिट है। जब एक मैक्सिमम होगा दूसरा मिनिमम होगा। यहाँ पे मीडियम पार्टिकल जैसे हवा है, एयर पार्टिकल है, तो उसका डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, लेकिन प्रेशर सबसे ज़्यादा होगा। और यहाँ पे फ्री है, डिस्प्लेसमेंट के लिए फ्री है, तो यहाँ पर एम्पलीट्यूड सबसे ज़्यादा होगा लेकिन प्रेशर सबसे कम होगा। तो यहाँ पर नोड, यहाँ पर प्रेशर का नोड और डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड, और यहाँ पर प्रेशर का, प्रेशर का एंटी नोड और डिस्प्लेसमेंट का नोड फॉर्म होगा। ये हम लोग पहले देख चुके हैं। अब इसमें हम लोगों को एक और चीज़ जानना है, एंड करेक्शन। जब हम लोग प्रैक्टिकली इस बात को करते हैं, इसमें स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन करते हैं, तो इसमें एक और टर्म हम लोग को जानना होगा, एंड करेक्शन।
आज जो है ना थोड़ा शॉर्टकट में लिखना है, नोट्स शॉर्टकट शॉर्टकट में लिखना है, जितना लिखा सकता है, केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट, बाकी हम वीडियो लेक्चर सबको दे देंगे जिससे कि आराम से समझ में सबको आ जाएगा। कल वाला क्लास क्लास का मिल जाएगा, अपलोड नहीं हुआ था इसलिए छुट्टी के बाद जो है ना अपलोड नहीं हुआ, तो आज वाला, आज उसको अपलोड करके कल वाले का भी दे देंगे, आज मिल जाएगा। तो इसका जो है आज सब लोग केवल इम्पोर्टेंट पॉइंट केवल समझने पे फोकस करना है थोड़ा ज़्यादा। अब देखो यहाँ पर प्रैक्टिकली भी क्या होता है, रियल में क्या होता है कि जो नोड है, हम लोग थ्योरी में जानते हैं कि नोड बनता है यहाँ पर, यहाँ पे बनता है क्लोज्ड इन पे बनता है नोड और सॉरी एंटी नोड, यहाँ पे बनता है एंटी नोड और यहाँ पे बनता है नोड, ठीक है। लेकिन रियल में होता क्या है कि air particle exact open end पे एंटी नोड नहीं बना करके यहाँ से कुछ ऊपर चला जाता है। तो प्रैक्टिकली जो एंटी नोड है वो ओपन एंड से थोड़ा सा ऊपर जाकर बनता है। जैसे हम लोग जो फिगर बनाते हैं इसमें इन्वेलप का, वो फिगर कुछ ऐसा बनाते हैं किसी भी मोड में। जैसे मान लो कि हम फंडामेंटल मोड की बात की है तो यहाँ पे बना दिए नोड और यहाँ बना दिए एंटी नोड। एग्जैक्ट यहीं पर मानते हैं कि एंटी नोड बना, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है। रियल लाइफ में ऐसा होता है कि एंटी नोड इस इंड से थोड़ा सा ऊपर बन जाता है, तो यहाँ पर कुछ ऐसा फिगर बनेगा। देखो कि रियल लाइफ में ऐसा होता है, तो जितना डिस्टेंस ऊपर ये एंटी नोड बनेगा इस इंड से, उसको बोलते हैं इंड करेक्शन। इसी को बोलते हैं end correction. End correction of organ pipe ये होता है डी, समझे। तो किसी भी organ pipe में एंटी नोड एग्जैक्ट उसके ओपन एंड पे नहीं बन करके उससे कुछ ऊपर बनता है, डी डिस्टेंस ऊपर बनता है, तो इस डिस्टेंस को बोलते हैं इंड करेक्शन। अब देखो फ्रीक्वेंसी हम निकाले थे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, उसका देखो कैसे निकालेंगे वैल्यू। और ये पाइप का लेंथ दिया हुआ है एल, पाइप का लेंथ गिवन है एल, ठीक है, पाइप का लेंथ एल है और इंड करेक्शन डी है। तो तुम देखो कि यहाँ पर बनेगा एंटी नोड, यहाँ पे बनेगा एंटी नोड और यहाँ पे बनेगा नोड, और नोड एंटी नोड के बीच की दूरी कितनी होती है?
तो नोड और एंटी नोड के बीच की दूरी होती है लैम्डा बाई फोर। तो यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितना है? Lambda by four, lambda by four distance देख लो, नोड से लेकर के एंटी नोड के बीच का दूरी होता है लैम्डा बाई फोर। तो अब यहाँ क्या लिख सकते हैं? Lambda by four equals to, lambda by four equals to, ये लेंथ organ pipe का लेंथ एल है तो ये हो जाएगा L plus D, L plus D. तो लैम्डा इक्वल्स टू क्या होगा? लैम्डा इक्वल्स टू होगा four into L plus D. और फ्रीक्वेंसी इक्वल्स टू क्या होता है? We by lambda, यानी कि V by four into L plus D. देखो थोड़ा सा डिफरेंस आया फ्रीक्वेंसी में। हम लोग अगर इंड करेक्शन को नेग्लेक्ट करेंगे, अगर क्वेश्चन में इंड करेक्शन नहीं दिया हुआ है या बोला गया कि नेग्लेक्ट करके चलना है, तो हम लोग मान लेंगे कि एंटीनोड यहीं पे बना है। लेकिन अगर क्वेश्चन में इंड करेक्शन दिया हुआ है तो हम लोग को इस बात को ध्यान में रखना होगा कि रियल में एंटीनोड ओपन एंड पे नहीं बन करके उससे कुछ ऊपर बनता है, तो इस लेंथ को भी हम लोगों को कंसीडर करना होगा। और उसके से फ्रीक्वेंसी देखोगे थोड़ा सा चेंज कर गया। जैसे अगर इंड करेक्शन को नेग्लेक्ट करके चलते, इंड करेक्शन मान लो कि नेग्लेक्ट करके चलते, इंड करेक्शन is neglected, जो कि पहले हम लोग फ्रीक्वेंसी निकाले थे वो इंड करेक्शन को नेग्लेक्ट करके ही चले थे। तो यहाँ देख लो ये डिस्टेंस यहाँ से यहाँ कितना ले लेंगे, अगर इंड करेक्शन को नेग्लेक्ट करेंगे तो ये डिस्टेंस होगा lambda by four and lambda by four equals to length. तो यहाँ से मिल गया लैम्डा इक्वल्स टू कितना, फोर एल। तो फ्रीक्वेंसी इक्वल्स टू क्या होगा, we by lambda यानी we by four L. देखो इंड करेक्शन को नेग्लेक्ट करेंगे तो ये फ्रीक्वेंसी आएगा we by four L, लेकिन अगर इंड करेक्शन बोला गया है कि कंसीडर करना है तो फ्रीक्वेंसी क्या रहा है, V by four L plus D, थोड़ा सा कम जाएगा। तो समझ में आ गया सबको कि प्रैक्टिकली जो एंटीनोड होता है वो ओपन एंड से थोड़ा सा ऊपर बनता है, जितना डिस्टेंस ओपन एंड से ऊपर बनता है उस डिस्टेंस को बोलते हैं इंड करेक्शन। और नोड का तो फिक्स्ड है कि node always forms at the fixed end, node हमेशा यहीं बनेगा, लेकिन एंटी नोड हमेशा ओपन एंड से थोड़ा सा ऊपर बनेगा, क्योंकि एयर पार्टिकल एग्जैक्टली यहाँ पर एंटी नोड फॉर्म नहीं करता। एयर पार्टिकल का जो ऑसिलेशन होता है वो थोड़ा और ऊपर चला जाता है क्योंकि ये फ्री है, तो हवा के प्रेशर के चलते हम बोल सकते थोड़ा सा ऊपर जाकर के वो प्रेशर कम हो जाता है, अलग चेंज होता है। तो इसके कारण से बोल सकते हैं कि एंटीनोड थोड़ा सा ऊपर फॉर्म होता है। In real antinode forms some distance, some distance above open end of organ pipe, of organ pipe. This distance can be called as end correction. इसी डिस्टेंस को हम क्या बोलेंगे? एंड करेक्शन, ठीक है। तो एंड करेक्शन को कंसीडर करते हुए फ्रीक्वेंसी फंडामेंटल मोड में आ गया V by four L plus D, ठीक है। और कोई डाउट इसमें किसी को समझ में आ रहा, दिक्कत लग रहा है कोई एंड करेक्शन समझने में? तो ये एक्सपेरिमेंटली हम लोग कैलकुलेट भी करते हैं। अब देखो एंड करेक्शन का वैल्यू कितना होता है, किस पे डिपेंड करता है? एंड करेक्शन का जो वैल्यू है वो डिपेंड करता है इस organ pipe के रेडियस पे। एंड करेक्शन का वैल्यू कितना होता है? तो एंड करेक्शन का वैल्यू होता है 0.6 into radius of the tube. इसको भी याद रखेंगे, end correction equals to 0.6 into radius. Radius दिया हुआ है, ट्यूब का रेडियस है आर, ट्यूब का रेडियस आर है, ये ऐसे है सिलेंड्रिकल ट्यूब है मान लो, तो इसका रेडियस गिवन है आर, तो एंड करेक्शन इसी पे डिपेंड करेगा। End correction equals to 0.6 R हो गया। चलो तो एक सवाल बनाते हैं, calculate, calculate fundamental frequency, fundamental frequency and first overtone frequency, first overtone frequency, overtone frequency, देखो ओवरटोन को शॉर्टकट में लिख रहे हैं, overtone frequency in a closed organ pipe, closed organ pipe of length, of length 75 centimeter, neglect end correction, neglect end correction.
चलो ये सवाल है, सबको बनाना है कि अगर किसी ट्यूब का लेंथ गिवन है 75 सेंटीमीटर और इंड करेक्शन को नेग्लेक्ट करना है और दिया हुआ है velocity of, velocity of sound in air, in air is 330 metre पर सेकेंड, ये दिया हुआ है। तो इतना सारा चीज दिया है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी और फर्स्ट ओवरटोन फ्रीक्वेंसी सबको निकालना है। Fundamental frequency and first overtone frequency हो जाएगा, अपने से कैलकुलेट हो जाएगा सबसे। Fundamental frequency and first overtone frequency. और op-, organ pipe कैसा है? organ pipe है क्लोज्ड organ pipe. तो यार कैलकुलेट करो जल्दी से इसको। यहाँ देखो, calculate fundamental frequency and first overtone frequency of closed organ pipe. तो क्लोज्ड organ pipe कैसा होता है? Closed organ pipe.
Closed organ pipe यानी कि जिसका एक इंड क्लोज्ड हो, एक इंड क्लोज्ड हो, ये क्लोज्ड organ pipe. और इंड करेक्शन नेग्लेक्ट करने बोला गया, इंड करेक्शन नेग्लेक्ट करने बोला गया तो यहाँ पर क्या बनेगा? ओपन इंड पे, ओपन इंड पे बनेगा एंटी नोड और क्लोज्ड इंड पे क्या बनेगा? क्लोज्ड इंड पे नोड, ठीक है। तो इसका अगर मान लो इन्वेलप बनाते हैं तो यहाँ पर बनेगा एंटी नोड और यहाँ पर बनेगा नोड। तो अगर इंड करेक्शन नेग्लेक्ट करने बोला गया तो ओपन इंड पे एग्जैक्टली बनेगा एंटी नोड, कोई उससे डिस्टेंस को नेग्लेक्ट और ऊपर जो है उसको नेग्लेक्ट करके चलना है। अब देखो एंटी नोड और नोड के बीच का डिस्टेंस कितना होता है? लैम्डा बाई फोर। तो lambda by four equals to क्या हो गया? ट्यूब का लेंथ है एल, कॉलम का लेंथ एल है, तो lambda by four equals to L, यानी कि लैम्डा इक्वल्स टू कितना हो गया? फोर एल। इसका मतलब frequency equals to V by lambda, यानी कि V by four L, V by four L. V का वैल्यू कितना दिया हुआ है? 330 मीटर पर सेकेंड, और फोर इंटू लेंथ कितना है? 75 सेंटीमीटर था, ठीक है। तो उसको बदल दिए मीटर में, 75 सेंटीमीटर को मीटर में बदल दिए, तो ये हो गया कितना? 110 हर्ट्ज। तो ये हो गया फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। और अब अगला पूछा गया कौन सा frequency? First overtone. First overtone इससे नेक्स्ट ज्यादा वाला, नेक्स्ट हायर फ्रीक्वेंसी। तो फर्स्ट ओवरटोन कौन सा हार्मोनिक होगा? याद है? फर्स्ट ओवरटोन कौन सा हार्मोनिक? थर्ड हार्मोनिक, क्योंकि हम बताए थे कि इसमें इवन हार्मोनिक नहीं होता है। तो फिर बना के भी कर लेते हैं, देख लो। Next first next higher frequency के लिए यहाँ पर बनेगा एंटीनोड, यहाँ पे हमेशा बनेगा नोड, और एक लूप और बढ़ जाएगा, एक लूप और बढ़ेगा तो ऐसा फिगर इनवेलप ऐसा कुछ बनेगा। तो नंबर ऑफ लूप में एक लूप देखो और बढ़ गया, एक इनवेलप था, हाफ इनवेलप था, हाफ के बाद और बढ़ गया, लेकिन यहाँ पर बना एंटीनोड, यहाँ पर बन गया नोड, फिर यहाँ पर एंटीनोड और यहाँ पे बन गया नोड, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें? यहाँ पर एंटीनोड, नोड, एंटीनोड, नोड, इस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब देखो ये कितना डिस्टेंस है, तो एंटीनोड के बीच का दूरी लैम्डा बाई टू, और एंटीनोड और नोड के बीच का दूरी लैम्डा बाई फोर, यानी कि टोटल डिस्टेंस हो गया, टोटल डिस्टेंस हो गया lambda by two plus lambda by four.
यहाँ देख लो, ये हो गया lambda by two plus lambda by four equals to length L, ठीक है। इसका मतलब हो गया कि लैम्डा इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, फोर एल बाई थ्री। इसका मतलब frequency equals to V by lambda, यानी कि V by four L by three, तो three V by four L. और देखो we by four L का वैल्यू आ चुका है, V by four L equals to एक सौ दस हर्ट्ज, तो ये उसका कितना टाइम्स हो गया, थ्री टाइम्स, तो थ्री इंटू एक सौ दस हर्ट्ज। तो ये हो गया फर्स्ट ओवरटोन फ्रीक्वेंसी या थर्ड हार्मोनिक। यहाँ पर देख सकते हैं कि फंडामेंटल का ये तीन गुना है तो ये थर्ड हार्मोनिक कहा जाएगा, लेकिन फर्स्ट हायर है तो इसको बोलेंगे फर्स्ट ओवरटोन फ्रीक्वेंसी। तो फर्स्ट ओवरटोन फ्रीक्वेंसी 330 हर्ट्ज। समझ में आ गया सबको? कि याद रखना है कि हर ओवरटोन को हम सीधे कंटिन्यूअस हार्मोनिक नहीं मान सकते हैं कि first overtone, first harmonic, second harmonic, third harmonic, ऐसा नहीं होता है। फर्स्ट हार्मोनिक तो ये था, ये वाला हो गया थर्ड हार्मोनिक, सेकंड हार्मोनिक यहाँ पर नहीं है। फर्स्ट ओवरटोन को ये मत समझ लो कि always second harmonic, first overtone यहाँ पर थर्ड हार्मोनिक के बराबर है। तो थर्ड हार्मोनिक कैसे पता चला? क्योंकि फ्रीक्वेंसी आया वो फंडामेंटल का तीन गुना है, जितना गुना होगा उतना हार्मोनिक उसको बोलेंगे। एनथ हार्मोनिक का मतलब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का एन, एन टाइम्स हो गया। अगर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का कोई पाँच गुना फ्रीक्वेंसी है तो वो हो जाएगा फिफ्थ हार्मोनिक। लेकिन हायर फ्रीक्वेंसी को बोलते हैं ओवरटोन। फंडामेंटल के बाद जो पहला बार ज्यादा मिला उसको फर्स्ट हायर फ्रीक्वेंसी को बोलेंगे फर्स्ट ओवरटोन फ्रीक्वेंसी। ये था, अ, organ pipe, closed organ pipe, जिसमें कि हम लोग इंड करेक्शन को बिना कंसीडर किए कैलकुलेट किए फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, उसके बाद हो गया फर्स्ट ओवरटोन, इसको बोलेंगे first overtone mode of vibration, या इसको बोलेंगे थर्ड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक। तो फर्स्ट ओवरटोन या थर्ड हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी का वैल्यू आ गया 330 हर्ट्ज, ठीक है। अब अगर मान लो कि तुमको इंड करेक्शन कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है, इंड करेक्शन या तो दिया हुआ है या फिर उसके लिए क्या दिया जा सकता है, ट्यूब के बारे में ट्यूब का रेडियस दिया जा सकता है, रेडियस डायमीटर अगर दे दिया गया तो इंड करेक्शन कंसीडर करना है। चलो अगला सवाल ऐसा ही देते हैं। Calculate fundamental frequency, fundamental frequency Frequency of an open organ pipe, open organ pipe of length, length 80 centimeter and radius और diameter, diameter 5 centimeter, velocity of sound, velocity of sound can be taken as 330 meter per second. चलो तो ये बताना है इस बार सबको fundamental frequency open organ pipe में, open organ pipe, open organ pipe समझ गए ना, जिसका दोनों एंड क्या हो, ओपन हो, ओपन organ pipe, और लेंथ गिवन है उसका 80 सेंटीमीटर, डायमीटर 5 सेंटीमीटर, साउंड की स्पीड 330 मीटर पर सेकेंड। चलो हो जाएगा सबसे। फिगर बनाकर अब इसको बनाएंगे, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी निकालना है तो ओपन organ pipe में नोड एंटी नोड फॉर्म होते हुए दिखा देंगे। तो दिया हुआ है open organ pipe, open organ pipe ये दी गिवन है।
Open organ pipe, दोनों इंड ओपन। और हम लोग जानते हैं कि जो इंड जहाँ पे वो इंड ओपन होता है वहाँ पे एग्जैक्टली एंटीनोड का फॉर्मेशन नहीं होता है, वहाँ से थोड़ा सा दूर होता है। तो देखो एंटीनोड यहाँ पे थोड़ा सा इससे ऊपर बनेगा और एंटीनोड यहाँ भी बनेगा, थोड़ा सा इधर बनेगा, क्योंकि ओपन इंड में दो बार इंड करेक्शन होगा और क्लोज्ड इंड में एक बार इंड करेक्शन होगा। क्लोज्ड इंड होता तो केवल यहीं पे इंड करेक्शन लेते, और ओपन इंड है दो, दोनों तरफ ओपन है तो दोनों तरफ इंड करेक्शन होगा। देख लो यहाँ पर इसका अगर हम इन्वेलप बनाए तो एंटीनोड थोड़ा सा ऊपर बनता है तो इस तरह का इन्वेलप बनेगा, यहाँ पे एंटीनोड, यहाँ भी एंटीनोड, तो फिगर कुछ ऐसा बनेगा। देख लो रियल में एंटीनोड ओपन एंड से थोड़ा सा नीचे यहाँ पर ऐसे बना, तो एक इंड करेक्शन डी है, और यहाँ पे एंटीनोड इस एंड से थोड़ा सा ऊपर बना तो इंड करेक्शन डी यहाँ भी है। इंड करेक्शन का मतलब क्या हुआ, ओपन एंड से कितना नीचे एंटीनोड बनता है, तो यहाँ पर बना एंटीनोड, यहाँ पर बन गया नोड और यहाँ बन गया एंटीनोड। दो एंटीनोड के एग्जैक्ट बीच में बनता है नोड, ठीक है। दो एंटीनोड के एग्जैक्ट मिड पॉइंट पे होता है नोड। अब देखो क्या दिया हुआ है, इस ट्यूब के का लेंथ गिवन है एल, ट्यूब का लेंथ गिवन है एल, और इन करेक्शन दो बार यहाँ पर यूज होगा, एक एंटीनोड थोड़ा सा नीचे यहाँ बना, एक एंटीनोड थोड़ा सा ऊपर बना, तो क्या हो गया, यहाँ से दो एंटीनोड के बीच का दूरी कितना होता है, lambda by two, lambda by two हो गया एंटीनोड के बीच का डिस्टेंस। दो कंजिक्यूटिव एंटीनोड के बीच का दूरी लैम्डा बाई टू, तो क्या लिख सकते हैं, lambda by two equals to, lambda by two equals to, देखो यहाँ से D plus L plus D, तो एल प्लस कितना D, L plus two D, दो बार इंड करेक्शन हुआ, तो lambda equals to two into L plus two D, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी क्या होगा, भी बाई लैम्डा, यानी V by two into L plus two D. अब सबका वैल्यू पुट करते हैं, और इंड करेक्शन का वैल्यू क्या होता है, इंड करेक्शन डी बराबर होता है zero point six into radius या zero point three into diameter, zero point three into diameter. Diameter कितना दिया हुआ है, जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है डायमीटर, तो हो गया zero point three into five centimetre, यानी कि वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो इसका इंड करेक्शन दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, यही ना होगा, zero point six into radius या zero point three into diameter, zero point three into five centimetre हो गया वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। पुट करेंगे, भी का वैल्यू कितना है 330 metre per second by two, length कितना है 80 centimetre, 80 centimetre plus two into D का वैल्यू कितना है? 1.5 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को बदलना होगा किसमें? ये सेंटीमीटर में है, देखो ये मीटर पर सेकेंड और ये किसमें आ गया? सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर को बदलना चाहिए हम लोगों को मीटर में। तो ये हो जाएगा कितना? 330 बाई दो गुना, ये हो जाएगा 83 बाई हंड्रेड यानी कि 0.83। ये आ जाएगा किसमें? हर्ट्स में। आगे इसको सॉल्व कर लेंगे तो 30 by two into eight point eight three, two hundred hertz लगभग आ गया 200 हर्ट्स। ये हो गया fundamental frequency. Next higher frequency निकालने के लिए बोला जाए तो इस तरह से इन्वेलप बनाएँगे। सबको अब आगे का फ्रीक्वेंसी जो है वो सबको कैलकुलेट करना है अपने से। इसका निकालना है फर्स्ट ओवरटोन, सेकेंड ओवरटोन और इस तरह से सेकेंड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक, ये सब का फ्रीक्वेंसी निकालना है। Open organ pipe, close organ pipe में दोनों में देख लेना है। इंड करेक्शन को कंसीडर करते हुए सभी हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी, सभी ओवरटोन फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करके देखना है क्या आता है। हाँ, डायमीटर का वैल्यू दिया है, रेडियस में नहीं डाले हैं। फॉर्मूला जो इंड करेक्शन का है, end correction equals to 0.6 into radius, या अगर रेडियस पे हम डायमीटर लेंगे तो क्या होगा, रेडियस का डबल हो गया ना ये, तो डी, डी का यहाँ पर क्या हो जाएगा 0.6 इंटू are, तो डी बराबर आर बराबर क्या होता है, डी बाई टू होगा, डी बाई टू होगा ना, तो यही कर दिए हैं 0.3 इंटू डायमीटर। कहाँ मतलब किसमें, एल प्लस टू डी, तो ये तो इंड करेक्शन को लिखते हैं, डी डायमीटर नहीं है वो, डी इंड करेक्शन, इसको डेल्टा लिख लो, कोई और सिंबल लिख लो, सिंबल से कंफ्यूजन हो रहा है, इसको डेल्टा लिख लो, यहाँ भी इसको डेल्टा लिख लो, तो डेल्टा बराबर इंड करेक्शन बराबर 0.6 इंटू रेडियस या 0.3 इंटू डायमीटर, ये फॉर्मूला हुआ ना। डायमीटर ये है, ये डायमीटर ये है इसका, यहाँ से यहाँ डिस्टेंस डायमीटर है, और ये वाला है जो इंड करेक्शन है। चलो इसको ऐसा कर लो, सिंबल को चेंज कर लो, कभी-कभी डायमीटर का सिंबल से कंफ्यूजन हो सकता है, तो इंड करेक्शन को डेल्टा से रिप्रेजेंट कर देंगे। फिजिक्स में तो हम बोले हैं कि सिंबल का बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। यहाँ पे डेल्टा हो गया और डेल्टा बराबर कितना आ गया, 0.3 इंटू डायमीटर यानी कि 1.5 सेंटीमीटर।
हो गया ना? चलो तो अब ये काम सबसे हो जाएगा कि open organ pipe, close organ pipe, दोनों में सभी हार्मोनिक फ्रीक्वेंसी, सभी ओवरटोन फ्रीक्वेंसी और कितना number of nodes, anti nodes है, इसका प्रैक्टिस अपने से कर लेना है। इंड करेक्शन को इंक्लूड करते हुए, इंड करेक्शन को नेग्लेक्ट करते हुए, ठीक है, हो गया ना ये। अब इसमें हम लोग को एक और एक्सपेरिमेंटल चीज जानना है, वो है resonance column, resonance in organ pipe, resonance, resonance in organ pipe. और इस एक्सपेरिमेंट की सहायता से हम लोग या तो साउंड का स्पीड मेजर कर सकते हैं या फिर इंड करेक्शन किसी ट्यूब का मेजर कर सकते हैं। जो भी अननोन होगा उसको मेजर कर सकते हैं। तो रेजोनेंस का मतलब क्या होता है? रेजोनेंस तो सब लोग पढ़ ही रहे होंगे केमिस्ट्री वेमिस्ट्री में, थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, फिजिक्स में भी दो तीन बार आ जाता है। रेजोनेंस का मतलब क्या है? एसी सर्किट में भी पढ़ेंगे रेजोनेंस कि सर्किट रेजोनेंस में है, कि कोई सर्किट रेजोनेंस में किस कंडीशन में आएगा, ये सब सवाल आता भी है, किस फ्रीक्वेंसी पर रेजोनेंस में आएगा। यहाँ पर कोई organ pipe है वो रेजोनेंस में आ गया, इसका क्या मतलब है? तो कोई चीज़ रेजोनेंस में होने का मतलब क्या है? रेजोनेंस का मतलब सिंपल सा है, तुम केमिस्ट्री में देखते हो कि रेजोनेंस स्ट्रक्चर ड्रॉ करते होगे और जितना अधिक स्ट्रक्चर है तो हम लोग उससे पता कर लेते हैं कि जो कंपाउंड या, अ, कंपाउंड है या मॉलिक्यूल है वो स्टेबल है। जो स्ट्रक्चर हम लोग सोच रहे हैं वो ज़्यादा स्टेबल है, ज़्यादा रेजोनेंस स्ट्रक्चर ज़्यादा स्टेबल है। तो रेजोनेंस का मतलब किसी के मैक्सिमम होने से है, मैक्सिमम स्टेबिलिटी वो क्या बोल दिए वहाँ पे केमिस्ट्री में रेजोनेंस बोल दिए। कोई चीज़ अगर ऑप्टिमाइज्ड है, कोई चीज़ मैक्सिमम है तो उसको बोलते हैं कि रेजोनेंस में है। जैसे मान लो किसी केस में सर्किट में करंट मैक्सिमम मिल रहा है किसी फ्रीक्वेंसी पे, तो हम बोलें कि इस फ्रीक्वेंसी पे सर्किट हो गया है रेजोनेंस में। अब जैसे देखो organ pipe में रेजोनेंस का क्या मतलब है, organ pipe, तो इसके लिए हम लोग पहले एक्सपेरिमेंटल सेटअप को समझते हैं। जैसे क्या करते हैं हम लोग कि एक organ pipe ले लिए, अभी ओपन एंड लिए, और इसको इसमें, इसको किसी, इसमें कोई पानी भर दिया गया, मान लो यहाँ तक, इससे पानी का लेवल बना दिया गया यहाँ तक। अब पानी का लेवल यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट, क्या बन गया? क्लोज्ड इंड बन गया, और ये क्या बन गया? ओपन इंड। तो ये बन गया क्लोज्ड organ pipe. लेवल को हम चाहें तो अप डाउन कर सकते हैं, इसको ऊपर या नीचे कर सकते हैं। तो यही करते हैं काम कि कोई organ pipe लेते हैं और उसमें वाटर लेवल को हम लोग एडजस्ट करते जाते हैं। और हम लोग इसमें एक ट्यूनिंग फोर्क लेते हैं, tuning fork. Tuning fork market में अवेलेबल होता है डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी का। ट्यूनिंग फोर्क होता क्या है? ट्यूनिंग फोर्क देखते हो कि जो चिमटा होता है ना रोटी बनाने वाला, उस तरह का ऐसा डिवाइस है, इस तरह का डिवाइस है ट्यूनिंग फोर्क। ट्यूनिंग फोर्क से साउंड निकलता है। ट्यूनिंग फोर्क से साउंड कैसे निकलता है? जैसे क्लैप करते हैं तो साउंड निकलता है ना, इस तरह से ट्यूनिंग फोर्क से भी साउंड निकलता है, लेकिन वो फ्रीक्वेंसी उसका फिक्स्ड है। अब ट्यूनिंग फोर्क से साउंड कैसे निकलता है, ये देखो, इसको बोलते हैं, ये जो ट्यूनिंग फोर्क है, ट्यूनिंग फोर्क का ये वाला हिस्सा जो हाथ से पकड़ने के लिए काम आ रहा है, और ये दोनों जो है, ये दोनों वाइब्रेट करता है, इसको बोलते हैं आर्म्स। तो arms of the tuning forks, tuning fork, ठीक है। तो ये दोनों आर्म्स जो है ट्यूनिंग फोर्क का, इसको बोल रहे हैं ट्यूनिंग फोर्क, ट्यूनिंग फोर्क। अब देखो, इसके दोनों आर्म के बीच में इसमें एयर मॉलिक्यूल भरा हुआ है, एयर मॉलिक्यूल भरा हुआ है, ठीक है। जब इस ट्यूनिंग फोर्क को हम किसी सरफेस पे जेंटली हिट करेंगे, सरफेस पे मान लो कि ये कोई रबर पैड है, रबर पैड पे इसको ला करके हल्का सा हिट किए, ज़्यादा जोर से हिट करोगे तो टूट जाएगा दोनों प्रोंग। तो इसको जेंटली इस पे हिट करेंगे तो क्या होगा, जब प्रोंग को हम यहाँ से हिट करेंगे तो दोनों प्रोंग जो भी दूर है वो प्रोंग क्या होगा, नज़दीक आएगा। नज़दीक आने से क्या होगा, नज़दीक आने से जिसमें एयर मॉलिक्यूल उसका डेंसिटी बढ़ जाएगा। तो ये जो प्रोंग को हम इस सरफेस पे थोड़ा सा हिट कर देंगे तो दोनों प्रोंग क्या होगा, इस तरह से वाइब्रेशन करना स्टार्ट करेगा। तो जब दोनों प्रोंग नज़दीक आएगा तो उसके अंदर जो हवा है उसका डेंसिटी बढ़ेगा, तो प्रोड्यूस कर देगा कंप्रेशन। जब दूर जाएगा तो डेंसिटी घट जाएगा, तो प्रोड्यूस कर देगा रेयरफैक्शन। तो इस तरह से compression, rarefaction, compression, rarefaction produce होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोगों को मिलना स्टार्ट हो जाएगा साउंड वेव। साउंड वेव मिलेगा, कैसे साउंड वेव प्रोड्यूस कर, प्रोपगेट करता है, तो साउंड वेव प्रोपगेट करता है in terms of compression and rarefaction. मान लो कि पहले कंप्रेशन प्रोड्यूस हुआ, फिर उसके बाद रेयरफैक्शन प्रोड्यूस हुआ, फिर कंप्रेशन फिर रेयरफैक्शन। तो कंप्रेशन, रेयरफैक्शन, कंप्रेशन, रेयरफैक्शन के टर्म में साउंड वेव यहाँ से ट्रेवल करेगा, ठीक है। साउंड वेव ट्रेवल करेगा in the form of compression और रेयरफैक्शन। देख लो ये जहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा है कंप्रेशन, जहाँ पे डेंसिटी कम है वहाँ पे रेयरफैक्शन, कंप्रेशन, रेयरफैक्शन, इस तरह से साउंड वेव ट्रेवल करता है in the form of compression और एंड रेयरफैक्शन। तो ट्यूनिंग फोर्क को जब हिट करेंगे तो ये नज़दीक आएगा तो कंप्रेशन, दूर जाएगा तो रेयरफैक्शन प्रोड्यूस करेगा। और इस तरह से जिस फ्रीक्वेंसी के साथ ये ओसिलेट करेगा उसी फ्रीक्वेंसी के साथ ये साउंड को प्रोड्यूस करेगा। तो ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड होता है। कोई भी हम ट्यूनिंग फोर्क मार्केट से लाएँगे तो उसका फ्रीक्वेंसी उस पर मेंशन किया रहेगा। जैसे मान लो कि इसका फ्रीक्वेंसी 104 हर्ट्ज है, 104 हर्ट्ज है। जब इसको हम हिट करेंगे तो जो साउंड वेव निकलेगा उसका फ्रीक्वेंसी भी क्या होगा, उसका फ्रीक्वेंसी भी होगा 104 हर्ट्ज, समझे। तो देखते होगे घर पे भी जाके देख सकते हो, रोटी बनाने वाला चिमटा है उसको तुम जाकर के फर्श पे थोड़ा सा पटक दो तो उससे साउंड थोड़ा सा निकलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा देर तक साउंड नहीं निकल पाएगा। लेकिन ट्यूनिंग फोर्क जो है उसको थोड़ा सा तुम हिट कर दो तो उसका जो साउंड है, मेटालिक साउंड मान लो कि निकला, तो वो एकदम 104 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी वाला निकलेगा। ये फिक्स्ड है फ्रीक्वेंसी। अब हम लोग इस एक्सपेरिमेंट में क्या करते हैं, रेजोनेंस इन organ pipe को कैसे ऑब्जर्व करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि इसमें वाटर लेवल को एडजस्ट करने का अरेंजमेंट पहले करते हैं। उसके लिए क्या कर सकते हैं कि इधर एक पाइप हम जोड़ करके इधर एक वाटर फ्लक्स के साथ उसको कनेक्ट कर दें और वाटर फ्लक्स को ऊपर नीचे करके वाटर लेवल के हाइट को भी एडजस्ट कर सकते हैं। मान लो कि तुम वाटर लेवल के हाइट को एडजस्ट कर लिए। अब इसके सामने हम लाते हैं ट्यूनिंग फोर्क। ट्यूनिंग फोर्क को हिट करने के बाद इसके सामने रखेंगे तो ट्यूनिंग फोर्क क्या करेगा, यहाँ से साउंड वेव सेंड करेगा। तो ये हो गया इंसिडेंट वेव। इंसिडेंट वेव आया और वो इस वाटर इंड से रिफ्लेक्ट होकर के चला जाएगा ऊपर, ऊपर चला गया। तो यहाँ से देखो कंटिन्यूअसली ये इंसिडेंट वेव सेंड कर रहा है और यहाँ से साउंड वेव रिफ्लेक्ट हो रहा है और दोनों मिल करके क्या फॉर्म करेगा, स्टैंडिंग वेव। इसमें स्टैंडिंग वेव फॉर्म हो जाएगा। अब देखो जब स्टैंडिंग वेव का फ्रीक्वेंसी इसके फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाएगा तो हम लोग यहाँ पर लाउड साउंड सुन पाएँगे। जैसे क्या है कि यहाँ पर organ pipe के पास हम लोग कान लगा के रहना है और ट्यूनिंग फोर्क को वहाँ पर एक ओपन के पास ले जाएँगे और इसमें वाटर लेवल को हम थोड़ा सा स्लोली डाउन करते जाएँगे। एक समय ऐसा है कि अचानक देखें कि साउंड का इंटेंसिटी काफ़ी बढ़ गया। जैसे ही साउंड का इंटेंसिटी हम इसमें पाएँगे कि मैक्सिमम हो चुका है तो हम समझेंगे कि इसमें रेजोनेंस इस्टेब्लिश हो चुका है।
तो कैसे पता चलेगा एक्सपेरिमेंट में कि रेजोनेंस स्टैब्लिश हो गया? जब हम प्रैक्टिकली प्रैक्टिकल करेंगे तो क्या होगा उसमें? जो ओपन organ pipe है, उसमें वाटर लेवल को यहाँ तक मान लो भर दिए और उसके बाद ट्यूनिंग फोर्क को वाइब्रेट करके इसके सामने लाए और वाटर लेवल को तुम धीरे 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 लोअर डाउन कर रहे हो। देखो कि साउंड का इंटेंसिटी चेंज हो रहा है और चेंज होते होते अचानक देखें कि इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा हो गया, साउंड काफ़ी लाउड हो गया। उसके बाद फर्दर अगर और हम इसको लोअर डाउन करते हैं तो फ्रीक्वे तो इंटेंसिटी फिर से कम मिलेगा। मतलब जो वो पार्टिकुलर लेवल था वाटर का, उस समय जो हम साउंड रिसीव किए थे वो साउंड का इंटेंसिटी मैक्सिमम था और उस समय ये organ pipe कहा जाएगा कि रेजोनेंस में है। रेजोनेंस स्टैब्लिश हो चुका क्योंकि इंटेंसिटी उस समय क्या मिल रहा है? मैक्सिमम। कोई चीज़ का मैक्सिमम हो जाना क्या है? रेजोनेंस। अब देखो कैसे इंटेंसिटी मैक्सिमम होता है, तो जब इसका फ्रीक्वेंसी और स्टैंडिंग वेव का फ्रीक्वेंसी दोनों मैच कर जाएगा। हम तो बताए थे कि हर फ्रीक्वेंसी फॉर्म नहीं हो जाएगा। स्टैंडिंग वेव का जब फॉर्मेशन हो रहा है तो हर फ्रीक्वेंसी वाला स्टैंडिंग वेव फॉर्म नहीं होगा। अभी देख चुके हैं कि अगर फंडामेंटल एफ है तो क्लोज इन पे अगला क्या होता है? थ्री एफ, बीच में बस सब गायब है, वो सब फ्रीक्वेंसी पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट क्या होगा? फाइव एफ। तो इस तरह से फ्रीक्वेंसी केवल कुछ पार्टिकुलर फ्रीक्वेंसी ही इसमें फॉर्म करा सकता, पार्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का ही स्टैंडिंग वेव इसमें बन सकता है, ठीक है। तो जब स्टैंडिंग वेव का फ्रीक्वेंसी इस ट्यूनिंग फोर्क के फ्रीक्वेंसी के साथ मैच कर जाएगा तो हम बोलेंगे कि इसमें रेजोनेंस स्टैब्लिश हो गया। तो पहले हम देखते हैं कि इसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप क्या है। एक्सपेरिमेंटल सेटअप ट्यूनिंग फोर्क के बारे में तो समझ गए ना। ट्यूनिंग फोर्क बना हुआ मेटल का, ये एक इसका फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड होता है, यानी इससे निकलने वाले साउंड का फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड है, जो इसका कंस्ट्रक्शन किया गया उसके आधार पे फिक्स्ड है, उसका प्रॉपर्टी है फ्रीक्वेंसी। और जब इसको हम हिट करेंगे तो प्रोंग्स, इसका जो प्रोंग्स है वो वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा, जिस फ्रीक्वेंसी के साथ वाइब्रेट करेगा उसी फ्रीक्वेंसी का साउंड ये सेंड करेगा। जब ये दोनों नज़दीक आएगा तो कंप्रेशन, दूर जाएगा तो रेयरफैक्शन, कंप्रेशन रेयरफैक्शन प्रोड्यूस होगा और इस तरह से साउंड वेव ट्रेवल करेगा। तो अब देखते हैं experimental setup of resonance column. देख लो इधर पर वाटर फ्लास्क है और इसमें हम चाहते हैं कि यहाँ तक पानी भरा रहे, इसमें यहाँ तक पानी भरा रहे, तो इसमें भी पानी का लेवल वहीं तक रहेगा। इसमें जितना लेवल हम पानी का रखेंगे उतना ही लेवल इसमें पानी का रहेगा।
मान लो कि पानी का लेवल हम इसमें यहाँ तक रख दिए, इसमें पानी का लेवल क्या होगा? सेम होगा। सबको याद होगा कि वाटर लेवल दोनों ट्यूब में क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए वाटर लेवल, क्योंकि डिफरेंस रहेगा तो फिर प्रेशर का डिफरेंस होगा। सेम लेवल में सेम प्रेशर, इसलिए लेवल यहाँ पर क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। तो यहाँ पर मान लो यहाँ तक तुम इसमें पानी भर दिए तो इधर भी पानी का लेवल इतना रह जाएगा। अगर इसमें हम लेवल को डाउन करेंगे तो इसमें लेवल क्या होगा? डाउन होगा। इस फ्लास्क को ऊपर नीचे करके इसके लेवल को हम डाउन कर सकते हैं, तो इसके अकॉर्डिंग जब इसमें लेवल डाउन होगा तो इसमें भी लेवल क्या होगा? डाउन होगा। मान लो कि यहाँ तक रखे और यहाँ पर हम यहाँ पर एक ट्यूनिंग फोर्क को ला करके वाइब्रेट करके इसके सामने रखेंगे। ट्यूनिंग फोर्क यहाँ से भेजेगा साउंड वेव, ट्यूनिंग फोर्क यहाँ से साउंड वेव सेंड करेगा और साउंड वेव रिफ्लेक्ट होने के बाद वाटर के एंड से रिफ्लेक्ट होने के बाद ये रिफ्लेक्टेड वेव और इधर से इंसिडेंट वेव दोनों मिल करके सुपरपोजिशन करके इसमें फॉर्म कर देगा स्टैंडिंग वेव। अब स्टैंडिंग वेव देखो यहाँ से लेवल को तुम चेंज करो, अभी स्टैंडिंग वेव फॉर्म नहीं हुआ है, लेवल चेंज करते करते यहाँ तक मान लो आए तो स्टैंडिंग वेव फॉर्म हो चुका, मतलब कौन सा मोड मिला है? फंडामेंटल मोड फॉर्म हुआ है। फर्दर हम लेवल को और डाउन किए तो स्टैंडिंग वेव फॉर्म नहीं हुआ है। फिर एक लेवल पे देखें कि फिर से इंटेंसिटी मैक्सिमम हुआ, मतलब स्टैंडिंग वेव से फॉर्म हो गया। और स्टैंडिंग वेव तो फॉर्म होगा किसका? जिस फ्रीक्वेंसी का ये साउंड वेव भेज रहा है उसी फ्रीक्वेंसी का स्टैंडिंग वेव इसमें फॉर्म होगा। ये समझ में आया सबको? देखो जो सोर्स का फ्रीक्वेंसी है उससे तो चेंज होने वाला है नहीं, ट्यूनिंग फोर्क तो हमारा फिक्स्ड है कि 104 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी भेज रहा है, और फिर साउंड जो स्टैंडिंग वेव बनता है उसका फ्रीक्वेंसी जब 104 वाला फ्रीक्वेंसी फॉर्म होगा तभी दोनों मैच करेगा। तो स्टैंडिंग वेव का फ्रीक्वेंसी और ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी जब मैच करेगा तो इंटेंसिटी हम लोग इसमें रिसीव करेंगे लाउड साउंड, लाउड साउंड यहाँ पर हम लोग ऑब्जर्व करेंगे और उसके बाद हम लोग समझ जाएँगे कि इसमें रेजोनेंस इस्टेब्लिश हो चुका है।
और जो वाटर फ्लस्क है इसकी सहायता से इसमें वाटर लेवल के को हम लोग इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं।
यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि क्या बताए थे पहले कि जब ट्यूनिंग फोर्क को जेंटली हिट करने के बाद organ pipe के ओपन एंड के पास लाएँगे तो वहाँ से tuning fork sound wave send करेगा और फिर वो, वो वाटर के एंड से वाटर लेवल से रिफ्लेक्ट होकर के रिफ्लेक्ट होकर के इंसिडेंट वेव और रिफ्लेक्टेड वेव दोनों सुपरपोजिशन करेगा, दोनों का एडिशन होगा और साइन वेव का फॉर्मेशन होगा।
तो हम लोग जब वाटर लेवल को कंप्लीटली मान लो कि ट्यूब को फिल कर दिया और वाटर लेवल को लोअर डाउन कर रहे हैं तो एक पार्टिकुलर लेवल पे देखेंगे कि इंटेंसिटी अचानक मैक्सिमम हो गया तो हम समझें कि वहाँ पर मैक्सिमम इंटेंसिटी मिल रहा है और वहाँ पर हम समझें कि सुपर पोजिशन हो चुका है, स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन हो चुका है। और इस केस में हम बोलें कि जो ट्यूब है वो रेजोनेंस में आ चुका है। तो पहली बार जो हमको ऐसा इंटेंसिटी मिलेगा मैक्सिमम, तो इस केस में हम बोलें कि ये पहला रेजोनेंस इस्टेब्लिश हुआ। फिर हम फर्दर वाटर के लेवल के लोअर डाउन करेंगे तो फिर हमको दोबारा नेक्स्ट मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगा, मतलब कि फिर रेजोनेंस इस्टेब्लिश होगा और उसको बोलेंगे सेकेंड रेजोनेंस इस्टेब्लिश हो गया। तो इस तरह से किसी डिफरेंट डिफरेंट वाटर लेवल पे जब इंटेंसिटी मैक्सिमम मिल रहा है तो वो सब कहा जाएगा कि वो सब रेजोनेंस में है। पहली बार मिला फर्स्ट रेजोनेंस, दूसरी बार मिला सेकेंड रेजोनेंस, तीसरी बार मिला थर्ड रेजोनेंस, इस तरह से फर्स्ट सेकेंड थर्ड रेजोनेंस इसमें इस्टेब्लिश होगा। और रेजोनेंस कब इस्टेब्लिश होगा? जब स्टैंडिंग वेव का फ्रीक्वेंसी और ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी दोनों मैच करेगा तो स्टैंडिंग वेव फॉर्मेशन हो जाएगा और उसके इसमें इंटेंसिटी भी मैक्सिमम मिलेगा।
दूसरी बार जब मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगा तो बोलेंगे सेकेंड रेजोनेंस फॉर्म हो गया। जब इंटेंसिटी तीसरी बार मैक्सिमम मिलेगा तो बोलेंगे कि थर्ड रेजोनेंस फॉर्म हो गया। तो फाइनली ये क्या हुआ कि रेजोनेंस फॉर्म होने का मतलब क्या है कि जब ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी और स्टैंडिंग वेव का फ्रीक्वेंसी मैच करेगा तो उसको बोलेंगे कि रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी या रेजोनेंस फॉर्म हो चुका है, रेजोनेंस फॉर्म हो चुका है। तो when frequency of tuning fork, tuning fork equal to will be equal to frequency of standing wave, standing wave, then resonance will be formed. पहली बार जब ऐसा होगा तो फर्स्ट रेजोनेंस, दूसरी बार जब ऐसा होगा तो सेकेंड रेजोनेंस, तीसरी बार होगा तो थर्ड रेजोनेंस। जनरली हम लोग दो रेजोनेंस तक ऑब्जर्व करते हैं और उन दोनों के रिजल्ट से इंड करेक्शन का वैल्यू या स्पीड ऑफ साउंड कैलकुलेट करते हैं। हो गया ये क्या ये?
हो गया। तो अब कैलकुलेशन करते हैं कि कैसे रेजोनेंस फॉर्म कराते हैं और किस तरह से एंड करेक्शन कैलकुलेट करते हैं। हो गया ना। यहाँ देखो, इधर से इंसिडेंट वेव और इधर से रिफ्लेक्टेड वेव, दोनों का सुपरपोजिशन हुआ तो इसमें स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन होगा, और स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन होगा तो यहाँ पर जो वाटर लेवल है वहाँ पर क्या बनेगा, डिस्प्लेसमेंट नोड, और यहाँ पर बनेगा डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड। और हम लोग जानते हैं कि प्रैक्टिकली एंटी नोड थोड़ा सा ऊपर बनता है, तो इन करेक्शन को भी यहाँ पे कंसीडर कर लेंगे। Incident wave of tuning fork of tuning fork gets reflected gets reflected from water level, reflected from water level. Water level किस एंड की तरह काम करेगा? फिक्स्ड एंड की तरह काम करेगा, क्लोज्ड एंड की तरह काम करेगा वाटर लेवल।
Water level acts like a fixed boundary और क्लोज्ड एंड, फिक्स्ड बाउंड्री और क्लोज्ड एंड। तो इंसिडेंट वेव रिफ्लेक्ट होगा वाटर लेवल के पास, वाटर लेवल फिक्स्ड बाउंड्री की तरह काम कर रहा है। यहाँ से वेव का फेज क्या होगा रिफ्लेक्शन के बाद 180 डिग्री से चेंज हो जाएगा और 180 डिग्री से चेंज हो जाएगा फेज रिफ्लेक्शन के बाद, और इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड दोनों वेव मिल करके फॉर्म करेगा स्टैंडिंग वेव। तो incident wave, incident wave and reflected wave, reflected wave get superposi-, superposed, मतलब ऐड हो गया, तो दोनों वेव यहाँ पर एडिशन दोनों का हुआ, सुपरपोजिशन हो गया और स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन यहाँ से हो जाएगा। तो फॉर्मेशन ऑफ स्टैंडिंग वेव इस तरह से इसमें बनेगा, ठीक है। इंसिडेंट वेव, रिफ्लेक्टेड वेव दोनों का सुपरपोजिशन हुआ और दोनों मिलकर के इसमें फॉर्म करा देगा स्टैंडिंग वेव। अब देखते हैं कि स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन किस तरह से इसमें हो रहा है। नेक्स्ट अब देखो इसमें क्या वहाँ से होगा, बंद करना।
मान लेते हैं कि इसमें स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन पहली बार हुआ इस लेवल पे, इस लेवल पे बना स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन हुआ, तो यहाँ पर बनेगा कुछ ऊपर में एंटी नोड और यहाँ पे बनेगा नोड, तो ऐसा इन्वेलप बनेगा, ऐसा इन्वेलप बना। और एंड करेक्शन मान लो दिया हुआ है डेल्टा, और ये लेंथ मान लो मिला पहला बार मिला है एल वन लेंथ पे, पहला ट्यूब के एल वन लेंथ पे हमको रेजोनेंस सुनाई दिया, रेजोनेंस स्टैब्लिश पता चला। कैसे पता चलेगा? एकदम आसान है प्रैक्टिकली, यहाँ पे बस सुनते रहना है और वाटर लेवल के डाउन करते जाना है। ट्यूनिंग फोर्क उधर साउंड वेव वे भेज रहा है, जैसे ही एक पार्टिकुलर लेवल पहुंचेगा हम इंटेंसिटी सुनेंगे कि मैक्सिमम हो गया, साउंड का इंटेंसिटी मैक्सिमम हुआ, समझ जाओ कि स्टैंडिंग वेव का फॉर्मेशन हो चुका है और उसका फ्रीक्वेंसी वही होगा जो ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी है, क्योंकि सोर्स तो वही है। अब देखो <clears throat> ट्यूनिंग फोर्क का फ्रीक्वेंसी कितना है, तो वो मान लेते हैं फ्रीक्वेंसी एफ है, तो एफ बराबर क्या लिख सकते हैं, ये यहाँ से यहाँ डिस्टेंस कितना होता है, लैम्डा बाई फोर, तो lambda by four equals to first resonance इसको बोलेंगे। यहाँ पर फॉर्म हुआ है first resonance, first resonance, first resonance के लिए लैम्डा बाई फोर बराबर कितना, एल प्लस डेल्टा, तो lambda equals to four into L plus end correction हो गया। तो फ्रीक्वेंसी एफ बराबर क्या हो जाएगा, एफ बराबर भी बाई लैम्डा, यानी V by four L plus delta, four L plus delta, ये हो गया फर्स्ट रेजोनेंस। इस तरह से सेकेंड रेजोनेंस जब बनेगा तो क्या होगा, सेकेंड रेजोनेंस के समय।
तो सेकेंड रेजोनेंस समय देखो क्या होगा, ये है वाटर, ये है organ pipe, वाटर कॉलम, और इसमें हम अगला क्या करेंगे, वाटर लेवल को फर्दर डाउन करेंगे। देखें कि वाटर लेवल मान लो डाउन होकर के यहाँ पे आ गया, वाटर लेवल यहाँ पर आ गया, और इस समय फिर रेजोनेंस मिला, मतलब इस बार सेकेंड रेजोनेंस एस्टेब्लिश हो चुका है। इसमें सेकेंड रेजोनेंस मतलब इसका अगला मोड ऑफ वाइब्रेशन, अगला मोड क्या होगा, यहाँ पर बनेगा हमेशा एंटीनोड, क्योंकि ओपन एंड है एंटीनोड, और यहाँ पर बनना है नोड, और नंबर ऑफ लूप्स एक बढ़ जाएगा। देख लो ऐसा होगा। और ये दिया हुआ इसका इंड करेक्शन कितना, डेल्टा, और ये लेंथ कितना है L, L two, L two है। पहली बार हमको मिला था एल वन लेंथ पे, दूसरी बार मिला एल टू लेंथ पे। और देखो यहाँ पर एंटी नोड, यहाँ पर नोड, यहाँ पर एंटी नोड, यहाँ पर नोड, दो एंटी नोड के बीच का दूरी lambda by two, anti node node के बीच का दूरी लैम्डा बाई फोर। तो क्या बोल सकते हैं अब इसमें, एल टू प्लस डेल्टा, देख लो पहला एल टू प्लस डेल्टा, ये लेंथ यहाँ से कितना हो जाएगा, lambda by two plus lambda by four कितना हो जाएगा, थ्री लैम्डा बाई फोर। तो लैम्डा इक्वल्स टू कितना, लैम्डा इक्वल्स टू हो जाएगा four into L two plus delta, यानी कि फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी तो हर जगह सेम है, जितना फ्रीक्वेंसी इसका है वही फ्रीक्वेंसी इसका भी है, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं हो रहा है क्योंकि ट्यूनिंग फोर्क तो एक ही यूज कर रहे हैं ना, ट्यूनिंग फोर्क वही वाला है। तो फ्रीक्वेंसी सेम रखना है तो हम क्या कर रहे हैं, मोड को बढ़ा रहे हैं। तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, we by lambda, यानी V by four L two plus F. ये हो गया सेकेंड रेजोनेंस। तो ये वाला कहा जाएगा सेकेंड रेजोनेंस। और यहाँ पे ये थ्री, तो हो जाएगा three V by four L two plus F. देख सकते हैं कि पहला फ्रीक्वेंसी आया ये frequency F, next mode frequency वही रहेगा लेकिन इस तरह से हो जाएगा। दोनों फ्रीक्वेंसी सेम है, दोनों का हम कंपेयर बराबर कर लेंगे और यहाँ से इंड करेक्शन का वैल्यू निकाल सकते हैं।
यहाँ देखो कि <clears throat> फ्रीक्वेंसी दोनों हर समय तो सेम ही रहना है। अब तुम यहाँ से दोनों फ्रीक्वेंसी को इक्वेट कर सकते हो। पहला फ्रीक्वेंसी उससे कितना फ्रीक्वेंसी आया था? V by four L one plus delta, पहला लेंथ मिला था L one, L one plus L one plus delta. हाँ क्या है? हम्म, क्या देखो एल टू प्लस डेल्टा, यहाँ से लेंथ है L two plus end correction delta बराबर कितना थ्री लैम्डा बाई फोर, तो lambda equals to four by three L two plus delta. और फ्रीक्वेंसी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, हम थोड़ा शॉर्टकट क्लिप में लिख देते हैं। फ्रीक्वेंसी एफ बराबर भी बाई लैम्डा, यानी भी बाई कितना four L two plus delta by three, तो थ्री कहाँ चल जाएगा ऊपर, ये ना आया था। अब दोनों फ्रीक्वेंसी को इक्वेट करो और डेल्टा का वैल्यू निकाल सकते हैं, L two minus three L one by नहीं, यहाँ से दोनों को दोनों फ्रीक्वेंसी को इक्वेट करके लैम्डा का वैल्यू निकाल सकते हैं कि पहला से क्या फ्रीक्वेंसी आया, V by four L one plus delta बराबर three V by four L two plus delta, तो भी बाई फोर कट गया तो आ जाएगा three into L one plus delta बराबर एल टू, यानी कि <clears throat> डेल्टा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, delta equals to L two minus three L one by three, यही आया L two minus three L one by three.
तो इस रिजल्ट को याद कर सकते हैं कि इंड करेक्शन जो होगा, पहला रेजोनेंस किस, किस लेंथ मिला, अगला रेजोनेंस किस लेंथ मिला, तो L two minus three L one by three, इससे मिल जाएगा इंड करेक्शन। और इससे हम लोग फिर रेडियस भी निकाल सकते हैं, क्योंकि इंड करेक्शन बराबर क्या होता है, zero point six into radius. Okay, इसलिए तो गड़बड़ आ रहा है रिजल्ट। तो देखो यहाँ पर three into L one plus delta equals to equals to L two plus delta, तो यहाँ से आ गया two delta equals to, two delta equals to कितना, L two minus three L one, यानी कि डेल्टा बराबर L two minus three L one by two. अब जाकर रिजल्ट सही हुआ, तो L two minus three L one by two. इस पे क्वेश्चन क्या आ सकता है कि फर्स्ट रेजोनेंस मान लो मिला सिक्सटीन सेंटीमीटर पे, सेकेंड रेजोनेंस मिला फिफ्टी सेंटीमीटर पे, तो इंड करेक्शन क्या होगा। चलो एक सवाल बना के इसको कंप्लीट कर लेते हैं। In a resonance column, first resonance, first resonance is observed, observed at sixteen centimeter and second resonance, second resonance is observed at fifty centimeter. Find its end correction. Find end correction.
of the column. तो इंड करेक्शन का फॉर्मूला क्या आ चुका है, डेल्टा बराबर L two minus three L one. तो एल टू कितना है, fifty centimetre minus forty eight centimetre, three L one forty eight हो गया, divided by, divided by two, L two minus three L one by two, तो ये आ गया वन सेंटीमीटर। तो एक, अ, टॉपिक बच गया, बीट्स एंड डॉपलर इफेक्ट, दोनों एक दिन का है, तो एक दिन और लगेगा क्लास कंप्लीट होने में साउंड वेव का। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।